Hello everyone, welcome to our channel. आज के वीडियो rrb ntpc candidates के लिए और ग्रुप डी कैंडिडेट्स के लिए खास होगा, इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आज की इस वीडियो के थ्रू आप लोग जान सकोगे कि आपका rrb ntpc का जो सीबीटी वन का रिवाइज रिजल्ट है वो आपको कब तक प्रोवाइड कराया जाएगा। साथ ही साथ ntpc CBT two exam date के बारे में जान सकोगे और साथ ही साथ यदि आप ग्रुप डी के कैंडिडेट्स हो तो आपके लिए भी वीडियो इंपॉर्टेंट है, खास है, क्योंकि आज के इस वीडियो के थ्रू आप लोग जान सकोगे कि आपका जो एग्जाम है वो कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए खास होने वाला है, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहना। देखो, जैसा कि आप लोग जानते हो, मैंने आपसे वन मंथ पहले कहा था कि आपका जो ntpc CBT one का रिवाइज रिजल्ट है वो आपको कब तक प्रोवाइड कराया जाएगा, आपका सीबीटी टू का जो एग्ज़ाम का डेट है वो कब का है। तो वो जो हमारी बातें थी वही हो रही है। आप लोगों को मैं विद प्रूफ दिखाऊंगा, क्योंकि आप लोग जानते होंगे मैं विदाउट प्रूफ बात नहीं करता, इसलिए मैं विद प्रूफ आया हूं आज की इस वीडियो को लेकर। देखो, आप लोगों को मैं बता दूं, अभी जो है रेल मंत्री साहब पर वो ज़बरदस्त प्रेशर है। वो प्रेशर सुशील कुमार मोदी जी के द्वारा भी बनाया जा रहा है। कल ही आप लोगों ने देखा था उनके द्वारा दो दो लेटर उन्हें लिखा गया है कि रेलवे इन मांगों को माने, क्योंकि देखो यहाँ पे सुशील कुमार मोदी जी के इज्जत का सवाल है, सम्मान का सवाल है, क्योंकि वो जिस रूप में रिक्वेस्ट करते हुए दिखे, गिड़गिड़ाते हुए दिखे हैं रेल मंत्री साहब के सामने, यदि इस केस में उनकी बातें नहीं मानी जाती है तो आप लोग समझ लो उनका जो राजनीतिक करियर है वो सारा धरा का धरा रह जाएगा। इतने दिनों से सुशील कुमार मोदी जी जो संघर्ष कर रहे हैं भाजपा पार्टी की ओर से, उनका जो संघर्ष है वो जीरो हो जाएगा। और दूसरी ओर रेल मंत्री साहब के ऊपर छात्रों का प्रेशर है, वो लोग डेली डेली इन्हें ट्विटर पे टैग कर रहे हैं, इनसे जवाब मांग रहे हैं कि एक दिन की भी देरी हम लोगों को बर्दाश्त नहीं है, तो आप लोग जल्द से जल्द रिजल्ट पब्लिश करें। इस तरीके से बात की जा रही है। तो आप लोग यहाँ से समझना, रेल मंत्री साहब ऑलरेडी कई न्यूज़ चैनल पे कहते हुए दिखे थे कि जून से लेकर जुलाई तक हम लोग एनटीपीसी का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लेंगे, ज्वाइनिंग दे देंगे। तो आप, आप लोग समझना, उनके द्वारा यह भी कहा गया था कि चार मार्च से पहले पहले कमेटी जो है वो रिपोर्ट सौंप सकती है, उसके ठीक बाद हम लोग रिजल्ट पब्लिश कर देंगे। लेकिन अभी आप लोग देखोगे दस मार्च का समय है, यानी कि छः दिन एक्स्ट्रा ये लोग ले चुके हैं। तो आप, आप लोग समझना, बहुत ज़्यादा चांस है कि आप लोगों का जो अब नोटिस है वो रिजल्ट के रूप में दिखे, यानी कि आप लोगों को डायरेक्ट रिजल्ट दिखे ऑफिशियल वेबसाइट पर। इसलिए इसका बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपका जो रिजल्ट है वो आपको सोलह मार्च के बाद दिखे, यानी कि मार्च के सेकेंड वीक से लेकर थर्ड वीक तक आपको रिजल्ट दिख जाएगा। यही बात मैंने आपसे पहले भी कही थी। अब आप लोग समझना, सीबीटी टू का जो एग्जाम है वो आपका कब हो सकता है। देखो, जैसा कि आप लोग जानते हो टीसीएस के द्वारा ही आपका रेलवे का एग्जाम भी कराया जाता है और आपका साथ ही साथ एसएससी का एग्जाम भी कंडक्ट कराया जाता है, और दोनों एग्जाम जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कंडक्ट कराया जाने वाला एग्जाम है। तो अब तक का जो इतिहास है, रेलवे और एसएससी का एग्जाम कभी भी एक साथ नहीं टकराया है। तो आप लोग यहाँ से जान सकते हो कि आपका जो एग्जाम है जब भी होना है, दोनों अलग अलग एग्जाम होना है। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो जो इक्कीस अप्रैल के बाद जो है एक से एक महीने से ज़्यादा का वक्त यहाँ पे टीसीएस के पास है, उन्होंने इस कैलेंडर में कहीं भी एसएससी के एग्जाम को मेंशन नहीं किया है, यानी कि एक इस एक महीने में वो लोग ntpc CBT 2 का एग्जाम कंडक्ट करा लेंगे। देखो जैसा कि आप लोग जानते हो, पहले केवल साढ़े तीन लाख कैंडिडेट का रिजल्ट दिया गया था, लेकिन अब जो है वो सात लाख बच्चों का रिजल्ट दिया जाएगा। और यदि पहले ये लोग यदि पाँच से छः दिनों का समय ले रहे थे तो अब जो है अप्रॉक्स ये दस दिनों का समय लेंगे और आपका एग्जाम कंडक्ट करा लेंगे। तो बहुत ज़्यादा चांस है जो आपका जो एग्जाम है वो बाईस अप्रैल से लेकर बाईस अप्रैल से लेकर बाईस मई के बीच कभी भी कंडक्ट कराया जा सकता है। तो ये जो एक महीने का समय है इस बीच आपका CBT 2 का एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। अब यहाँ तक बात ग्रुप डी एग्जाम की है तो आप लोग समझना एनएसईआईटी के द्वारा एग्जाम आपका ग्रुप डी का कंडक्ट कराया जाना, यह बात क्लियर है या तय है, ऑफिशियल नोटिस के थ्रू आप लोग जान सकते हो। तो ये जो कंफर्म है एजेंसी, इसमें टीसीएस नहीं है ग्रुप डी का। तो यहाँ से आप लोग देखोगे जो ग्रुप डी पे कोई भी प्रतिबंध नहीं है कि एसएससी का कब एग्जाम होना है, ग्रुप डी कब होना है, एसएससी से कोई मतलब उनका नहीं है, क्योंकि टीसीएस के द्वारा कंडक्ट नहीं कराया जाता आपका ग्रुप डी। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो ntpc CBT 2 के ठीक बाद आपका ग्रुप डी का एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है, आपको नोटिस दिख जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। आप लोगों का जो ग्रुप डी का एग्जाम है वो बहुत ज़्यादा चांस है कि वो मई से लेकर जून तक में कंडक्ट करा लिया जाए। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। चलिए आज का वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। Thank you so much.